हे गाइस, आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप हज़ार रुपये लगा के भी ना लाख रुपए अर्न कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि आप हज़ार रुपये से भी अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल सकते हैं। तो वो तरीका कौन सा है, कैसे काम करता है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, इन सारी चीज़ों पे डिटेल में बात करने वाले हैं। इसलिए प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के एंड तक जरूर देखना और वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपने Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको जिस तरीके के बारे में बताने वाला हूँ, हो सकता है आपने उसके बारे में पहले सुना हो, लेकिन इस वीडियो में आपको एकदम बेसिक तरीके से इतने ईजी तरीके से समझाऊंगा कि आपको इसके बाद में किसी और का वीडियो देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो वो तरीका क्या है, Leverage Trading. ये होती क्या है, इससे पैसे कैसे अर्न किया जाता है और किन किन चीज़ों का ध्यान में रखना होता है जिससे आप अच्छा प्रॉफिट निकाल सकें। ठीक है, तो सबसे पहले ये बात करते हैं कि ये Leverage Trading होती क्या है। जैसे सपोज करो आपके पास हज़ार रुपये है और अगर आप नॉर्मल मार्केट में जाते हो, जैसे हम नॉर्मल ट्रेडिंग करते हैं, वहाँ पे आप ट्रेडिंग करते हो तो आप हज़ार रुपये लगाते हो और आपको हज़ार रुपये के अकॉर्डिंग ही प्रॉफिट मिलता है, राइट। लेकिन अगर आप Leverage Trading करते हैं तो आप यहाँ पे लेवरेज ले सकते हैं। लेवरेज का मतलब उधार ले सकते हैं एक्सचेंज से। जो भी एक्सचेंज ये सर्विस प्रोवाइड कराते हैं उससे उधार ले सकते हैं, जैसे five X, ten X, twenty X, fifty X, hundred X से भी अबव तक का लेवरेज ले सकते हैं। जैसे मान लो आपके पास एक्चुअली हज़ार रुपये हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि मैं हज़ार रुपये से भी ज़्यादा का ट्रेडिंग करूँ, लाख रुपए से ट्रेडिंग करूँ, तो आप इजीली कर सकते हैं। बस आपको हंड्रेड एक्स का लेवरेज लेना होगा और आपके पास एक्चुअली में तो हज़ार रुपये हैं, लेकिन आप हंड्रेड एक्स ले लेंगे तो आपके पास लाख रुपये हो जाएंगे और उससे आप ट्रेडिंग करेंगे तो आपको लाख रुपए के अकॉर्डिंग आपको प्रॉफिट मिलेगा। है ना इंटरेस्टिंग चीज़। ऐसा नॉर्मल मार्केट में नहीं होता है ना, आप हज़ार लगाते हो तो आपको हज़ार के अकॉर्डिंग रिटर्न मिलता है। ठीक है, तो यहाँ पे लेवरेज का यही फ़ायदा होता है। लेकिन लेवरेज में एक चीज़ की कमी ये भी होती है कि यहाँ पे आपको ज़बरदस्त फ़ायदा भी होता है ना लेवरेज लेके, लेकिन यहाँ पे उल्टा भी हो जाता है। अगर मान लो आपने सोचा हो कि इस तरीके से प्राइस ऊपर जाएगी, वहाँ नहीं जाती है, तो वहाँ पे आपको लॉस भी हो सकता है, आपका पूरा कैपिटल जा सकता है। इसलिए मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊँगा, अगर आपको उनको ध्यान में रखेंगे तो आपके यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट निकालने के चांसेज रहेंगे। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, ठीक है। तो अब दूसरे स्टेप की बात करते हैं कि Leverage Trading कैसे करते हैं। तो यहाँ पे क्या करना होता है, Leverage Trading की सबसे अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पे अगर मार्केट ऊपर जा रहा हो तो भी आप इसका बेनिफिट उठा सकते हैं और अगर मार्केट नीचे जा रहा हो तो भी इसका बेनिफिट उठा सकते हैं, है ना गजब की चीज़। जैसे मान लो अगर हम नॉर्मल मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं, अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो ही हमको प्रॉफिट मिलेगा, मार्केट नीचे जाएगा तो हमको लॉस होगा। लेकिन यहाँ Leverage Trading में क्या होता है, अगर मान लो आपको लगता है कि मार्केट नीचे जाने वाला है तो आप नीचे का शॉर्ट पोजीशन ओपन करेंगे और आपको उसका बेनिफिट मिलेगा। सिंपल सी बात है। यहाँ पे क्या होता है, दो तरीके से पोजीशन क्रिएट होती है, एक तो लॉन्ग और एक होती है शॉर्ट। अगर आपको ये लगता है कि मार्केट ऊपर जाने वाला है तो आप लॉन्ग पोजीशन क्रिएट कर लेते हो और आपको बेनिफिट मिल जाता है। अगर आपको ये लगता है कि मार्केट नीचे आने वाला है, MarketDown में भी फ़ायदा उठा सकते हैं आप, तो मार्केट नीचे आने वाला है तो आप शॉर्ट पोजीशन क्रिएट करके उसका बेनिफिट उठा सकते हैं। और यहाँ पे आपके अकॉर्डिंग लेवरेज ले सकते हो फिफ्टी एक्स, हंड्रेड एक्स या टेन एक्स, फाइव एक्स, जितना आपको अच्छा लगे। लेकिन आप इसको सट्टेबाजी या जुए की तरह मत ले लेना, वो नहीं आते कि वो एप्लीकेशन की ग्राफ ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, ऐसा नहीं है।
ये है तो एक्चुअल में ट्रेडिंग ही, लेकिन यहाँ पे आपको बहुत चीज़ें ध्यान में रखनी होती है। जैसे अपन मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं ना, बहुत सारी चीज़ें देखते हैं कि इसकी प्राइस ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, इसी तरीके से वहाँ पे भी देखना होता है। ऐसे नहीं कि ग्राफ ऊपर जाएगा कि ग्राफ नीचे जाएगा, इसी तरीके से नहीं करना होता है। समझ में आई आपको कुछ बात? तो यहाँ पे लेवरेज ट्रेडिंग करना इतना इंटरेस्टिंग हो सकता है, लेकिन यहाँ पे कुछ चीज़ें ध्यान में नहीं रखेंगे ना तो आपका जितना भी कैपिटल है वो भी जा सकता है। तो मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊँगा, उनको ध्यान में रखिएगा। और एक और चीज़ बताना चाहता हूँ मैं आपको, अभी जो मैं चीज़ें आपको बता रहा हूँ थ्योरेटिकल है, मैं आपको एकदम प्रैक्टिकल करके भी बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। सबसे पहले आपको नॉलेज लेना चाहिए, उसके बाद ही आपको नेक्स्ट स्टेप उठाना चाहिए। तो मैंने भी ये सोचा पहले आपको नॉलेज दे देता हूँ लेवरेज ट्रेडिंग के बारे में, फिर अगेन आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि यहाँ पे क्या होता है, कैसे किया जाता है, कैसे कैसे फीचर्स होते हैं, सारी चीज़ें आपको फीचर वाइज सिखाऊंगा, ठीक है। यहाँ तक सब कुछ क्लियर हो गया। अब यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है। तो सबसे पहली चीज़ है कि यहाँ पे आपको लालच नहीं करना है, भले कुछ भी हो जाए आपको ज़्यादा ग्रीड नहीं करनी है कि यार ये इतना हो जाएगा ये इतना चला जाएगा, कभी नहीं। यहाँ पे क्या होता है, ज़्यादातर लोग ना लालच में ही मरते हैं। अगर आप यहाँ पे ज़्यादा लालच करेंगे तो आपका जो कैपिटल भी है ना वो भी चला जाएगा और यहाँ पे ना ही आप ट्रेडिंग के लायक रहेंगे। तो इसलिए आपको यहाँ पे लालच नहीं करना है भूल के भी, ठीक है। अब दूसरी चीज़ की बात करते हैं, वो ये है कि यहाँ पे आप स्टार्टिंग में अगर लेवरेज ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आप स्टार्टिंग में 50x, 100x या इससे ज़्यादा लेवरेज मत लेना। सबसे पहले आपको स्टार्टिंग से 2x, 5x इस तरीके से करना है, ज़्यादा लेवरेज नहीं लेना है और धीरे धीरे एक्सपीरियंस गेन करना है। यहाँ पे एक्सपीरियंस जितना ज़्यादा होगा उससे आपको ज़्यादा ही बेनिफिट मिलेगा। यहाँ पे क्या होता है, जैसे नए लोग होते हैं, अब जैसे मान लो आपने सुन लिया कि लेवरेज ट्रेडिंग ऐसी होती है, यहाँ हज़ार रुपये लगाएंगे और हंड्रेड एक्स का लेवरेज लेके उसको इतना बेनिफिट मिल जाएगा, और वो चीज़ें देखते नहीं है और बिगिनिंग में स्टार्ट कर देते हैं भाई फिफ्टी एक्स और हंड्रेड एक्स। अगर उनका लक साथ दे देता है तो अच्छी बात है, नहीं देता है तो वो बेचारे लॉस में चले जाते हैं भयंकर। तो यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि डायरेक्ट जाते आप ये मत करने लग जाना, पहले आपको सीखना है, एक्सपीरियंस लेना है। तो ये फीचर्स हैं इसके, इनको समझना है, ठीक है। और मैं प्रैक्टिकल वीडियो बनाऊंगा उस पर भी आपको समझा दूंगा, लेकिन आपको ये ये वाली गलती भूल के भी नहीं करनी है, ठीक है। अब तीसरी बात एक और है, इसका भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे भूल के भी आपको स्टॉप लॉस लगाना नहीं भूलना है। जैसे मान लो अभी आप कोई भी ट्रेड लेने वाले हैं तो उसमें अभी नॉर्मल मार्केट में ट्रेड करते हैं तो वहाँ पे आप मान लो स्टॉप लॉस ना भी लगाओ तो चलता है, लेकिन वहाँ पे तो आपको स्टॉप लॉस लेके ही चलना है। भले कोई सा भी ट्रेड ओपन करो, भले लॉन्ग करो शॉर्ट करो, लेकिन स्टॉप लॉस नेसेसरी है, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको समझ में आ गई है। अब मैं आपको कुछ वर्किंग ट्रिक्स बता देता हूँ, अगर आपको उनको फॉलो करेंगे तो आप लेवरेज ट्रेडिंग का अच्छा खासा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो आप अगर लेवरेज ट्रेडिंग का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको जो न्यूज़ होती है, जो पॉजिटिव न्यूज़ हो भले नेगेटिव न्यूज़ हो, कैसे टाइप की न्यूज़ हो, उन पे फोकस करना है। अगर मान लो मार्केट में अगर कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है किसी भी कॉइन को लेकर तो आपको लॉन्ग कर लेना है पोजीशन को, और अगर नेगेटिव हो तो आपको शॉर्ट कर लेना है। लेकिन सबसे पहले एक चीज़ का ख्याल रखना, आप उस न्यूज़ को पहले वेरीफाई करना। अच्छे सोर्स से ही होनी चाहिए वो न्यूज़, ऐसा नहीं कि फर्ड न्यूज़ हो और आप लेवरेज में आके पोजीशन क्रिएट करने लगे। और यही नहीं, मार्केट में जैसे मान लो कोई नेगेटिव न्यूज़ आ जाए, किसी कॉइन को लेकर नेगेटिव न्यूज़ आ जाए, तो वहाँ पे भी आप बेनिफिट उठा सकते हैं। नेगेटिव न्यूज़ आने के बाद प्राइसेज नीचे आती है, वहाँ पे आप शॉर्ट पोजीशन क्रिएट करके और अच्छा खासा प्रॉफिट ले सकते हैं। समझ में आई आपको ये बात? तो अब दूसरे पॉइंट की बात करते हैं। यहाँ पे आपको मार्केट का ट्रेंड समझना होता है। जैसे सपोज करो अभी यहाँ पे बेरिश मोमेंटम चल रहा है और आप भाई लॉन्ग पोजीशन क्रिएट कर रहे हो, तो ये तो अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने जैसी बात हो गई। अगर मान लो मार्केट जिस भी सिचुएशन में चल रहा है आपको उसी के अकॉर्डिंग पोजीशन क्रिएट करनी है। अगर यहाँ पे मार्केट बुलिश हो तो आपको लॉन्ग पोजीशन क्रिएट करनी होती है। लेकिन यहाँ पे ये भी होता है कि जैसे एक सर्टेन पॉइंट पे मार्केट ऊपर चला जाता है, उसके बाद फिर मार्केट थोड़ा करेक्शन लेता है, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना। तो यहाँ पे थोड़ी बहुत ये चीज़ें होती हैं, उनको ध्यान में रखेंगे तो आप इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। फंडामेंटल एनालिसिस भी काम में आता है, यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस भी काम में आता है। जो बड़े बड़े ट्रेडर होते हैं जो टेक्निकल एनालिसिस करके और अच्छा खासा बेनिफिट उठाते हैं लेवरेज ट्रेडिंग का। अब मैं एक और पॉइंट पे बात करने वाला हूँ, मेरा खुद का ओपिनियन। मेरे ओपिनियन में लेवरेज ट्रेडिंग कैसी है? तो देखो, मेरे ओपिनियन में लेवरेज ट्रेडिंग बहुत अच्छी है, बेनिफिट वाली है। यहाँ पे आप अच्छा खासा बेनिफिट उठा सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा पैसा नहीं है तो भी यहाँ पे आप लेवरेज लेके गजब का प्रॉफिट ले सकते हैं। लेकिन इसका डाउन साइड ये भी है कि अगर यहाँ पे आप सही तरीके से नहीं करते हैं तो आपका पूरा कैपिटल भी जा सकता है। तो यहाँ पे अगर आप पूरा श्योर ना हो तब तक यहाँ पे कोई भी पोजीशन क्रिएट मत करना, ठीक है। कुछ लोग लेवरेज ट्रेडिंग को बहुत ख़राब बताते हैं कि यार यहाँ तो पैसा लूज हो जाता है या कुछ भी प्रॉफिट नहीं है, बहुत घटिया चीज़ है। लेकिन वहीं दूसरी साइड कुछ लोग इसका बहुत अच्छे से फ़ायदा उठाते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से इसको ट्रीट करते हैं। तो मैंने आपको सारी चीज़ें एकदम बेसिक लेवल में आपको समझा दी है। तो वीडियो में अगर आपको ज़रा सा भी नॉलेज मिला हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे भी आपको इसी तरीके से अच्छे अच्छे वीडियो मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके बता दीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.